Hello friends, mai hu rajan और आप देख रहे हैं हमारा channel dileep tailors and boutique। आज के इस video में देखेंगे belt blouse cutting की सीरीज का अगला video 32 इंच साइज का four dot belt blouse cutting. Body measurement से लंबाई साढ़े तेरह इंच की, चेस्ट बत्तीस इंच का, कमर छब्बीस इंच, शोल्डर बॉडी के नाप पे साढ़े तेरह इंच, सामने का गला साढ़े छः इंच और पीछे गला नौ इंच का है। बाकी मेजरमेंट आगे किस तरह से लेंगे सब कुछ मैं बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक चार्ट पेपर लिया है कटिंग करने के लिए। आप नॉर्मल न्यूज़पेपर पे भी कटिंग कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा हम क्या करेंगे, सबसे पहले लंबाई का निशान लेंगे, ठीक है। लंबाई निशान के लिए हम यूज़ करेंगे इंची टेप का और एक मार्कर पेन का। यहाँ पर लंबाई एक इंच मार्जिन के साथ लेना है। जैसे हमारी लंबाई यहाँ पर है साढ़े तेरह इंच की, तो हम लेंगे साढ़े चौदह इंच का निशान। क्लियर है? ये इस तरह से दो जगह पर निशान लगाएं। निशान लगाने के बाद स्केल से इन दोनों निशानों को आपको मिला लेना है, ठीक है। ये इस प्रकार से आप निशान मिला लिए। अब बात आती है शोल्डर की। तो मैंने एक सिंपल सा फॉर्मूला दिया है कि शोल्डर जितना उसका हाफ कर लो, तो साढ़े तेरह है तो उसका हाफ होगा पौने सात। अब आपको अगर डीप नेक बनाना है, पीछे डीप नेक है तो डेढ़ इंच माइनस कर लो। क्लियर कैलकुलेशन रहेगा। सवा पाँच इंच पर आपका शोल्डर कटिंग होगा। यहाँ पर भी सवा पाँच इंच का एक और निशान लगाते हैं। दोनों निशानों को स्केल से इस तरह से मिला लेना है। मिलाने के बाद यहाँ पर बात करेंगे 32 इंच चेस्ट के आर्म होल की। तो यहाँ पे आप ले सकते हो पाँच से सवा पाँच इंच के बीच, ये इस टाइप से, और स्केल से इस निशान को भी आगे बढ़ा लेना है। अब बात करेंगे चेस्ट और कमर की। तो 32 में दो जोड़ने पे हो जाएगा 34, ठीक है। और कमर की अगर बात करें तो कमर है 26 इंच, दो जोड़ने पे हो जाएगा 28। अब दो इंच प्लस क्यों? क्योंकि ये बॉडी मेजरमेंट है और बॉडी मेजरमेंट होने की वजह से हमें लूजिंग देना पड़ता है, ठीक है। कमर पे मैंने नॉर्मल लूजिंग दिया है, आप बहुत ही टाइट फिटिंग चाहते हो तो एक इंच लूज कर सकते हो। अब लेते हैं चलिए चौथा हिस्सा। तो 34 का वन फोर्थ कितना होगा? ये होगा साढ़े आठ इंच, ठीक है, चौथा हिस्सा। अब यहाँ पर सिलाई मार्जिन अलग से देना पड़ता है तो वो सवा इंच का और दे देंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर 28 इंच कमर हमने यहाँ पर लिया, तो 28 का चौथा हिस्सा होगा सात इंच, और कमर पे सिलाई मार्जिन ले लेना सवा दो इंच का, क्योंकि कमर पे डॉट लगेगा। उसके बाद आप इस निशान को इस तरह से मिला लोगे। क्लियर है? ये करने के बाद आगे बढ़ने से पहले आप सभी से कहना चाहूंगा, जो लोग भी पेपर कटिंग्स मंगाना चाहते हैं dileep tailors स्पेशल, डिस्प्ले पे जो नंबर चल रहा है आप उस पर पूरी इंक्वायरी कर सकते हैं और कैश ऑन डिलीवरी में पेपर कटिंग्स को मंगा सकते हैं। चलिए बात करते हैं गले की। तो छोटा साइज है, बत्तीस इंच चेस्ट है, गला आप सवा दो इंच यहाँ पर खोलोगे, सवा दो इंच गले का निशान लगाना है। तो ये इस तरह से चलिए मैं निशान लगाता हूँ गले का, ठीक है। अब गले की गहराई नापने से पहले एक चीज का ध्यान रखना कि हम डीप गला बनाते हैं तो गले को डाउन करते हैं, है ना, ये शोल्डर को ये इस तरह से, और आर्म होल को भी। तो पहले डाउन कर लेना, उसके बाद नापना, नहीं तो फिर छोटा पड़ेगा।
आर्मोल का तो खैर दिक्कत नहीं है, लेकिन ये शोल्डर वाला लाइन आप पहले डाउन कर लेना, उसके बाद नापना, ठीक है। तो इससे आपका ये गला छोटा नहीं पड़ेगा। सवा दो इंच का हमने चौड़ाई लिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जैसे हमें लेना है साढ़े छः इंच का गला, तो साढ़े छः का निशान, बत्तीस इंच चेस्ट के लिए साढ़े छः इंच सफिशेंट है। ये आगे बढ़ाए निशान को और फैलाव दे देंगे लगभग ढाई इंच का, ये निशान लगाए। अब इन निशानों को मिला करके आपको क्या करना है, यहाँ पर गोलाई शेप देना है। जो भी आप गले का शेप देना चाहते हो वो शेप देना है। मैं यहाँ पे नॉर्मल गोल गला ही दे रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे आर्मोल की बात करते हैं तो एक इंच दूरी से आर्मोल की पहली गोलाई, ये ऐसे। आर्मोल के लिए पर्टिकुलर मैंने वीडियोस दिए हैं फ्रेंड्स, आप जाकर के देख सकते हो, बहुत ही हेल्प मिलेगी आप लोगों को। दोनों गोलाइयों के बीच में पौन इंच का गैप रख लेना और थोड़ा सा डाउन करते हुए काटेंगे जब आर्मोल की कटिंग करेंगे तो, ठीक है। अब बात करते हैं बेल्ट की और डॉट्स की, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको ध्यान दीजिए। जैसे लंबाई आपकी है साढ़े तेरह इंच, ये देखिए मार्जिन मिला के हो गया साढ़े चौदह, तो बेल्ट का निशान आप यहाँ पे लगाओगे लगभग पौने बारह इंच पे, क्लियर है, ये इस टाइप से। और स्केल से आप इस निशान को इस तरह से आगे मिला लें, बराबर हो गया। अब देखना बत्तीस इंच चेस्ट है, डॉट आपका आएगा लगभग सवा चार इंच पे, ये ऐसे निशान लगाए सवा चार का। अब इसकी ऊंचाई यहां से आप एक इंच ऊंचा लो या फिर शोल्डर से जैसे नापोगे तो यहां पर आपको लेना है पौने ग्यारह, ठीक है, साढ़े दस पौने ग्यारह पे ही डॉट बैठता है बत्तीस इंच चेस्ट में, बत्तीस चौंतीस में। ये हो गया डॉट का पॉइंट, ये आपका मेन डॉट होगा, ठीक है फ्रेंड्स। अभी बात करते हैं बाकी तीन और डॉट्स की। तो दूसरा जो आपका डॉट लगेगा वो यहाँ से डेढ़ इंच की दूरी पर, ये ऐसे। उसके बाद इधर जब हम देखते हैं तो इधर भी डेढ़ इंच की दूरी पर, और जो लास्ट डॉट है वो इसी पहले डॉट पहले वाले डॉट से ढाई इंच की दूरी पर, ठीक है। ये चारों डॉट हो गए। इसको आपको क्या करना है, ये इस तरह से मिलाना है। देखिए ये चीज़ें मैं हर बार आप लोगों को बता रहा हूँ, बेल्ट ब्लाउज कटिंग की पूरी सीरीज़ मैंने चला दी, आप लोगों को बहुत हेल्प मिला होगा इससे। बेल्ट ब्लाउज कटिंग जितने भी लोग देखना चाह रहे थे, मैं उम्मीद करूँगा आप सभी के जो रिक्वेस्ट हैं वो पूरे हुए होंगे। और अगर कुछ रह जाता है तो आप कमेंट्स कर सकते हो। इस सीरीज़ की एक दो वीडियो बाकी है तो उसमें मैं कवर करने की कोशिश करूँगा। यहाँ पे बात करते हैं बेल्ट का जो शेप हम देते हैं उसकी। तो भाई नॉर्मल यहाँ पे आप क्या करोगे, सवा दो इंच या ढाई इंच की दूरी पर ये एक निशान लगाओगे। उसके बाद यहाँ से पौन इंच ऊपर उठा करके स्केल से आपको इसको तिरछा कर देना है। ये बेल्ट हो गया। अब यहाँ पे हम डायरेक्ट कटिंग करेंगे, ठीक है। सामने और पीछे पल्ला दोनों हैं, कैसे है मैं कटिंग करके बता रहा हूँ।
यहाँ पे आपको ये इस तरह से शोल्डर पे डाउन वाले निशान पे काटना है और आर्म होल पे बाहर वाले निशान पे काटना है। और जिन लोगों को Dileep tailors special paper cuttings मंगाने हैं, सभी तरह के मार्जिन वगैरह इंक्लूड हैं उसमें, आप मंगा सकते हैं। डिस्प्ले पे जो नंबर चल रहा है उस पर कैश ऑन डिलीवरी पे आप ऑर्डर कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, दोनों पेपर अलग अलग करने से पहले ये एक छोटा सा मैं कट लगा देता हूँ गले का, है ना। अब दोनों पेपर अलग अलग किए तो जितने निशान लगे हुए ये दिख रहे हैं, ये सामने का पल्ला है। इसमें पहले बेल्ट को अलग करते हैं, हो गया। अब यहाँ पर आर्म होल छांट देंगे और फिर गले की कटिंग कर देंगे। डॉट्स के लिए कट लगा लेना, ये चीज़ें मैं बार बार बताता हूँ आप लोगों को, ताकि कपड़े पर रख करके जब आप कटिंग करो तो इन कट्स के ऊपर आप चौक से निशान लगा सको, ठीक है। इसलिए मैं हमेशा इन कट्स के बारे में आप लोगों को बताता हूँ। ये हो गया आपका सामने का पल्ला, किस तरह से आपको काटना है। इसमें कुछ मार्जिन देना पड़ेगा, वो मार्जिन भी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे मार्जिन देना है। और जो लोग पेपर कटिंग्स मंगाए हैं या मंगाने का सोच रहे हैं उनको कोई मार्जिन नहीं देना। ये आप फर्मा बनाओगे तब आपको मार्जिन देना है, जो फर्मा मंगाया उन्हें नहीं देना है, ठीक है। पीछे पल्ले की अगर बात करें तो यहाँ पर देखिएगा, पीछे पल्ले में गले का निशान और डॉट पॉइंट का निशान, दो इंपॉर्टेंट फैक्टर रहेंगे। पहला, गले की अगर बात करें तो जैसे पीछे गला साढ़े नौ इंच डीप करना है, ये निशान लगा दिए साढ़े नौ इंच का। अब हम क्या करेंगे, स्केल लेंगे, इस निशान को सीधा आगे बढ़ा देंगे, ये ऐसे, ये हो गया। उसके बाद गले का फैलाव दे देना तीन इंच, फिर ऊपर से इस निशान को मिला लेंगे, ये हो गया। अब यहाँ पर शेप दे देना गले का, जैसे आप मटका गला देना चाहते हो तो नीचे तो आपका गोल गले का ही शेप आएगा मटके में भी, ये ऐसे, और ऊपर से ये हल्का सा राउंड होके अंदर आता है, फिर थोड़ा सा बाहर निकलता है। मटका का शेप आप लोग देखे होंगे किस तरह से रहता है मटका, बिल्कुल उसी तरह से गले का पैटर्न बनेगा, ये ऐसे काफ़ी ट्रेंड पे है मटका गला डिज़ाइन। और उसके बाद यहाँ पे बात करेंगे डॉट की, तो पीछे के जो डॉट्स हैं वो आपको लगाने हैं। यहाँ पर दोनों डॉट के जो बीच की दूरी रहेगी ये रहेगी सवा चार इंच की, और ऊंचाई लगभग पौने चार, चार इंच का, ठीक है। ये पीछे पल्ले का डॉट, हाफ इंच के पीछे पल्ले के डॉट लगाने हैं दोनों डॉट को, ये हो गया। अभी चलिए इसको कटिंग वगैरह मैं नहीं बता रहा हूँ, थोड़ा सा बताऊंगा सामने पल्ले के मार्जिन के बारे में, क्योंकि हो सकता है कोई नया आया है चैनल पे, अगर उसको नहीं मालूम किस तरह से मार्जिन देना है तो समस्या हो जाएगी। तो इसीलिए मैं नए व्यूवर्स को भी ध्यान में रखते हुए आप लोगों को यहाँ पे बताता हूँ कि किस तरह से क्या-क्या करना है। हर वीडियो में वही वही चीज़ें बता रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, नए व्यूवर्स को ध्यान में रखते हुए भी चीज़ें बतानी पड़ती हैं। जैसे कि एक नॉर्मल सा कपड़ा लिया मैंने आपको समझाने के लिए, ओनली फॉर एक्सप्लेन, ओके। यहाँ पर देखिए ये सामने का पल्ला, इस पर आपको क्या करना है, नीचे पौन इंच का मार्जिन आएगा। देखिए पौन इंच हमने छोड़ रखा है, ये ऐसे राउंड शेप आपका बरकरार रहेगा, इसी तरह से राउंड शेप आना चाहिए। और ये साइड वाले हिस्से पर पौन इंच का मार्जिन, बाकी कहीं पर कोई मार्जिन नहीं, ठीक है ना। अब बात करते हैं बेल्ट की। तो ये जो बेल्ट है जिसको हम योग पट्टी भी बोलते हैं, तो ये योग पट्टी जो है इसमें नीचे वाले हिस्से पर पौन इंच का मार्जिन, ठीक है, ये ऐसे। और बाकी कहीं पर कोई मार्जिन नहीं देना। स्लीव की कटिंग इस वीडियो में नहीं बता रहा हूँ, बेल्ट ब्लाउज की सिलाई आप सर्च कर सकते हो। स्लीव की कटिंग हर ब्लाउज में सेम होती है तो वो भी आप सर्च कर सकते हो। मैंने बहुत अच्छे तरीके से हर एक टॉपिक पर वीडियो आप लोगों के लिए लाया हुआ है, तो आप लोग बस सर्च करिए, देखिए। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं rajan आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।